जाति आधारित गणना को लेकर Patna High Court आज बड़ा फैसला सुना सकती है। जी हां, इससे पहले इस मामले में चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन की बेंच में तीन से सात जुलाई तक दोनों पक्षों की तरफ से अपनी दलील पेश की गई थी, जिसके बाद कोर्ट ने दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। जिसके बाद आज ये संभावना है कि चीफ जस्टिस की बेंच इस मामले पर अपना फैसला सुना सकती है। दरअसल Patna High Court में पांच दिनों की हुई सुनवाई के दौरान तीन दिनों तक याचिकाकर्ता और दो दिन बिहार सरकार की ओर से एडवोकेट जनरल पीके शाही ने दलील रखी, जिसके बाद अब लोगों की नजर आज के फैसले पर टिकी है। अब तक इस गणना में पाँच सौ करोड़ से ज्यादा खर्च हो चुका है, जबकि इसका अस्सी प्रतिशत काम पूरा हो चुका है। मालूम हो कि राज्य सरकार की ओर से एडवोकेट जनरल पीके शाही ने कोर्ट में अपना पक्ष रखते हुए कहा था कि इस गणना का उद्देश्य आम नागरिकों के संबंध में आंकड़ा एकत्रित करना है। इसका उपयोग लोगों के कल्याण और उनके हितों के लिए किया जाना है। उन्होंने कोर्ट को यह भी बताया कि हर धर्म में अलग-अलग जातियां होती हैं जो समाज का हिस्सा है। जब इनका डाटा एक साथ आएगा तो इन्हें सरकारी सुविधा देने में आसानी होगी। आपको बताते चले कि बिहार सरकार अपने खर्च से जातीय गणना करवा रही थी। दो चरणों में होने वाली जातीय गणना का पहला चरण पूरा हो गया है, लेकिन दूसरा चरण शुरू होते ही हाईकोर्ट ने अंतरिम रोक लगा दी, जिसके बाद अब आज एक बार फिर से इस मामले में कोर्ट अपना अहम फैसला सुना सकती है। आपको बताते चले कि जाति आधारित गणना को लेकर Patna High Court आज बड़ा फैसला सुना सकती है और इससे पहले इस मामले में चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन की बेंच में तीन से पाँच जुलाई तक दोनों पक्षों की तरफ से अपनी दलील पेश की गई थी, जिसके बाद कोर्ट ने दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। जिसके बाद आज ये संभावना है कि चीफ जस्टिस की बेंच इस मामले पर अपना फैसला सुना सकती है। वहीं Patna High Court में पांच दिनों की हुई सुनवाई के दौरान तीन दिनों तक याचिकाकर्ता और दो दिन बिहार सरकार की ओर से एडवोकेट जनरल पीके शाही ने दलील रखी, जिसके बाद अब लोगों की नजर आज के फैसले पर टिकी हुई है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.